साल 2021 में जिन बॉलिवुट सितारों ने अचानक दुनिया को अलविदा कहा, उन्हीं में से एक है राजीव कपूर। राज कपूर के पांचों बच्चों में से सबसे छोटे राजीव कपूर का देहांत नौफरवरी की सुभा अचानक दिल का दौरा पढ़ने की वज़ा से हुआ था। बीते साल रिशी कपूर को खोने के बाद राजीव भी अचानक दुनिया को छोड़ कर चले गए तो इस दुख से उनके बड़े भाई रंधीर कपूर की हिम्मत भी जवाब दे गई थी। वैसे राजीव का ना फिल्मी करियर चला ना ग्रहस्ती। पिता राज कपूर और बड़े भाई रिशी कपूर के साथ भी उनके रिश्टे तलक ही रहे थे। जिसकी वजह से वो हमेशा अपने पिता से नाराज रहे। राजीव का मानना था कि उनके पिता ने उन्हें फिल्मों में सही तरह से लॉंच नहीं किया। जिसका नतीजा उन्हें फ्लॉट होकर जहलना पड़ा। राजीव कपूर ने साल 1983 में फिल्म एक जान है हमसे डेब्यू किया था। ये फिल्म ओंधे मूंगिरी थी। हाला कि राजीव कपूर को पसंद किया गया था। जिसके बाद राजीव कपूर ने बेटे को लेकर फिल्म बनाई रामतिरी गंगा मैली। 1985 में रिलीज हुई ये फिल्म सूपर हिट साबित हुई थी। लेकिन इसकी सफलता का सारा श्रे मंदाकिनी ले गई थी। यही से राजीव कपूर की करियर के बुरे दिन शुरू हो गए थे। धीरे धीरे उनका फिल्मी करियर दम तोडने लगा। उन्होंने अपने करियर में सिर्फ 13 फिल्मों में काम किया था जिसमें से 12 फ्लॉप रही थी। मही राजीव कपूर की शादी शुदा जिन्दीगी भी काम्याब नहीं रही थी। साल 2001 में राजीव कपूर ने आर्किटेक्ट आर्थी संभरवाल से शादी की थी। लेकिन ये शादी मुश्किल से दो साल ही ठीकी। पतनी से तलाक के बाद राजीव कपूर ता उम्र अकेले रहे। उनकी अपनी कोई संतान भी नहीं थी। नाकाम्याब शादी और फ्लॉप करियर की वजह से राजीव मायूस होने लगे थे। बड़े भाई रिशी कपूर के साद भी राजीव के रिष्टे कुछ खास अच्छे नहीं थे। मेडिया रिपोर्ट्स की माने तो राजीव रिशी कपूर की काम्याबी और उनकी खुशाल घ्रस्ती को देख उनसे चिड़ने लगे थे। दोनों भाई कई मौकों पर साथ दिखते थे लेकिन उनके रिष्टे में हमेशा दूरिया रही। रिशी कपूर ने भी अपनी ऑटोबायोग्राफी खुलम खुला रिशी कपूर अंसेंसर में इस बात को स्वीकार किया था। रिशी कपूर के मुताबिक कुछ बातों की वजह से राजीव और रिशी के बीच हमेशा दूरिया रही थी। लेकिन दोनों भाईयों के बीच कड़वाहट कभी नहीं थी। रिशी का मानना था कि शमता होने के बावजूद राजीव ने कभी अपनी प्रतिभा का सही उप्योग नहीं किया। रिशी ने माना था कि अगर राजीव अपने करियर पर ध्यान देते तो वो जरूर काम्याब होते लेकिन उन्होंने अपने करियर को सीरिसली नहीं लिया था